खेसारी बिग बॉस में क्या गए उनकी पतनी चंदा यादो रोपड़ी जी हाँ वैसे देखा जाये तो लगता है चंदा यादो से खेसारी लाल यादो दो महीने और दूर रहे अगर खेसारी लाल यादो की जर्नी लंबी हुई वैसे तो भोचपूरी स्चार जब भी गए है बिग बॉस के घर में उनकी जर्नी लंबी ही रही है अगर खेसारी भी वैसे ही साबित हुए खेसारी की जर्नी लंबी रही तो खेसारी लाल यादो और चंदा यादो फिर शायद दो महिने बाद ही मिल पाए वैसे ये पहला मौका है जब खेसारी लाल यादो इतने लंबे समय के लिए अपने परिवार से दूर है वैसे ये दूरी इसलिए जादा मायने रख रही है कि खेसारी लाल यादो सीधे लंदन से आये और बिग बॉस के घर में चले गए वैसे कहा जा रहा है वहाँ सी ओफ करने लिए पतनी चंदा यादो और बेटी कृती यादो और साथ ही साथ उनके कुछ करनी भी रिष्टेदार भी आये थे उन्हें सी ओफ करने के लिए जब खेसारी लाल यादो बिग बॉस के घर में गए जहां से उन्होंने अपनी यात्रा सुरू की वहां से लेकर बिग बॉस हाउस तक उनके आखों पर काली पट्टी बांधी गई थी ताकि खेसारी लाल यादो के आने का और खुद खेसारी लाल यादो को ये पता ना चल सके कि वो बिग बॉस के घर में किस तरह से जा रहे हैं वैसे खेसारी लाल इकलोते ऐसे स्टार नहीं है जिसके साथ ऐसा किया गया हो खेसारी लाल यादो से पहले भी कई लोग हैं जिनके साथ ऐसा किया गया है और तकरीबन बिग बॉस के हर एक कंटेस्टेंट के साथ ऐसा होता है लेकिन खेसारी लाल यादो को बिग बॉस के घर में अपने घर की याद बहुत सताएगी घर से खेसारी लाल यादो पहले ही 20-25 दिन दूर रह चुके हैं और अब अगर उनकी जर्नी लंबी हुई तो ये जर्नी और लंबी हो सकती है ऐसे में खेसारी लाल यादो को अपने घर की यादाना लाजमी है बोच्परी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले